Hello guys, welcome back to Pragati classes. तो आज की इंपॉर्टेंट वीडियो में है जिसमें हम करेंगे class ten mathematics chapter 5 arithmetic progression के सभी Important Question, जो भी मोस्टली रिपीटेटिव तरीके से क्वेश्चन पूछे गए हैं CBSE के द्वारा और जिस जिस टाइप के क्वेश्चन आपके बन सकते हैं एग्जाम में, तो वो सबको हमने यहाँ पर कवर किया है। तो एक एक क्वेश्चन जो है ना आपको करके देखना है अपनी कॉपी में खुद से, सबसे पहले वीडियोस को कम्प्लीटली देखने के बाद। तो स्टार्ट कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर वन से, जिसमें हमसे पूछा हुआ if the number x plus three, two x plus one and x minus seven are in A P. इन्होंने कहा कि ए पी में फर्स्ट नंबर ये है, सेकंड नंबर पे ये है, थर्ड नंबर पे ये है, तो आप इसको जो है एक्स की वैल्यू को फाउंड फाइंड आउट करना है। ओके, अभी आप ये देखो कि एपी का एपी का क्या मतलब है कि अगर मैं ए टू में से ए वन को घटाऊं या फिर मैं ए थ्री में से ए टू को घटाऊं तो दो, आ, दोनों केस में जो कॉमन डिफरेंस है वो सेम रहेगा, तभी तो वो चीज़ एपी में मानी जाएगी ना। It means वही वाली बात हमने लिखा है कि एपी में ए टू माइनस अगर ए वन करें, A three minus A two करें, तो वो दोनों चीज़ें बराबर होनी चाहिए। बस उसके बाद तो सारा खेला ही खत्म हो गया। उसकी वैल्यू रख देनी है two x plus one minus x plus three x minus seven minus two x plus one. Bracket से देंगे खोल, उसके बाद कर लेंगे इसे सॉल्व। सॉल्व करने के बाद x की वैल्यू हमसे इन्होंने पूछा हुआ था, तो x की वैल्यू निकल कर कितनी आ रही है, माइनस थ्री। होपफुली आपको क्वेश्चन अच्छे से समझ में आया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number second, if the ninth term of an AP is minus sorry seven minus three n, find the sum of twenty five terms. ठीक है ना, इन्होंने क्या कहा है कि एपी का जो एनथ टर्म है, ठीक है ना, जो एनथ टर्म है वो आपका सेवन माइनस थ्री एन है और हमें ट्वेंटी फाइव टर्म का पहले सम निकालना है। ये आपको ध्यान रखना है कि एनथ टर्म है, सम ऑफ एनथ टर्म नहीं है। It means ये है कि ये जो चीज़ दिया हुआ है ना, ये कुछ और नहीं, ये ए एन की वैल्यू है। तो ए एन आपका कितना है, सेवन माइनस थ्री एन। अगर मैं ए वन निकालूँ तो जहाँ पर एन है वहाँ पे मैं वन रखूँ, ए टू निकालूँ तो जहाँ पर एन है वहाँ पे मैं टू रखूँ, थ्री रखूँ। उस तरीके से मेरे पास एक ऐसी ए पी निकल कर आ गई जिसका पहला पद जो फर्स्ट टर्म है वो फोर है, सेकेंड टर्म वन है और थर्ड टर्म जो है माइनस टू है। इसके बाद अब क्या निकालना है मुझे, कॉमन डिफरेंस। ए तो फर्स्ट टर्म तो आपका फोर ही है, कॉमन डिफरेंस कैसे निकालते हैं, आप सेकंड टर्म में से फर्स्ट टर्म को माइनस कर दो या फिर थर्ड टर्म को सेकंड टर्म में माइनस कर दो, तो वन में से फोर गया तो माइनस थ्री, तो हमारा कॉमन डिफरेंस आ गया। अब हमें सम का फॉर्मूला लगाएंगे क्योंकि sum of twenty five terms S N का फॉर्मूला होपफुली आप सबको लर्न होगा। तो एस एन आपका क्या होता है, एन अपॉन में two, two A plus N minus one D. Okay, तो एन की जगह आपने ट्वेंटी फाइव रख दिया, ए हमारा फोर था, डी हमारा माइनस थ्री था, सब कुछ को सॉल्व करने के बाद आंसर हमारा माइनस एट हंड्रेड हो जाता है।
नेक्स्ट आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री में। The first and the last term of an AP, किसी एपी का फर्स्ट टर्म और लास्ट टर्म जो है ना फाइव और फोर्टी फाइव है। पहला टर्म पाँच है जबकि लास्ट का टर्म पैंतालीस है। अगर इन्होंने कहा कि सारे टर्म्स को अगर हम जोड़ देना तो फोर हंड्रेड आ जाएगा, मतलब एस एन हमें कितना दिया हुआ है, फोर हंड्रेड दिया हुआ है, तो हमें इसका कॉमन डिफरेंस जो है निकाल के दिखाना है, ठीक है ना। हमें क्या क्या चीज़ें दे रखी है, हमें ए दे रखा है, ये जो लास्ट टर्म है उसको हम एन मान के चल रहे हैं, एन ही होता है मेनली लास्ट टर्म, तो आपका फोर्टी फाइव है। इसकी हेल्प से जो हम एन के फॉर्मूले से हम आराम से एन निकाल सकते हैं। एन निकाल दिया तो सारा खेला ही खत्म हो गया। एन का formula A plus N minus one D, okay. तो यहाँ पर N minus one D is equal to forty, क्योंकि हमारे पास एन भी नहीं है, साथ में हमारे पास डी भी नहीं है, तो यहाँ से बन गया equation number first. Equation number first के बाद इन्होंने क्या कहा था, सम एस एन जो है ना हमारा कितना है, फोर हंड्रेड है। अब आपको अगर ध्यान से याद होगा ना तो एक तो एस एन का फॉर्मूला एक वही है कि S N is equal to N upon में टू ए, एन अपॉन में two, two A plus N minus one D. लेकिन एस एन का आपका एक और फॉर्मूला ये भी है, S N is equal to N upon में टू ए प्लस में एल, और एल जो आपका लास्ट टर्म है, ठीक है ना, जिसको आप एन भी बोल सकते हो। तो एस एन की वैल्यू हमें पता है, सारी वैल्यू पता है। यहाँ से मुझे क्या पता चल गया कि हम एन जो है फाइंड आउट कर चुके हैं कि नंबर ऑफ टर्म्स इसमें सिक्सटीन है। अब इसी एन की वैल्यू को अगर हम इक्वेशन नंबर वन में रखते हैं तो हम जो है डी की वैल्यू तक पहुंच जाएंगे। तो कॉमन डिफरेंस कितना निकल गया हमारा एट अपॉन में थ्री। बाकी हमसे यही पूछा हुआ था। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर में। In an A P twelfth term, जो ट्वेल्थ टर्म है वो माइनस थर्टीन है और उसका फर्स्ट फोर्थ टर्म का जो सम है ना वो ट्वेंटी फोर है। आपको क्या करना है, सम निकालना है फर्स्ट टेन टर्म्स का। दो चीज़ें देती देते इसीलिए ताकि आप दो इक्वेशन से सारी चीज़ें क्लियर आउट कर लो। ट्वेल्थ टर्म का क्या मतलब है कि ए प्लस में इलेवन डी आपका कितना दिया हुआ है, माइनस का थर्टीन। एक मुझे सम का दिया हुआ है कि फर्स्ट फोर टर्म का जो है ना आपका कितना है, ट्वेंटी फोर है। तो इससे मेरा यहाँ पर आ गया सेकेंड इक्वेशन, यहाँ से मेरा आ गया फर्स्ट इक्वेशन, ठीक है ना। दोनों इक्वेशन को अगर आप सॉल्व करोगे, किसी भी तरीके से सॉल्व कर लो, बाकी होपफुली एलिमिनेशन ज़्यादा सही है, नहीं तो आप नॉर्मली किसी भी तरीके से इसको सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर मैं ध्यान से देखूँ तो इस इक्वेशन को ना अगर टू से मल्टीप्लाई कर दिया तो टू ए प्लस में ट्वेंटी टू डी और यहाँ पर माइनस का ट्वेंटी सिक्स, ठीक है ना। इसको मतलब लेफ्ट को लेफ्ट से माइनस करेंगे, राइट को राइट साइड से माइनस करेंगे, माइनस टू ए प्लस में थ्री डी, यहाँ पर माइनस का ट्वेल्व। इस इक्वेशन को सॉल्व करोगे, चाहो तो आप नॉर्मल एलिमिनेशन से सॉल्व कर सकते हैं। तो डी की वैल्यू हमारे पास कितना निकल कर आ गया, माइनस का टू, माइनस का टू निकल गया। किसी भी इक्वेशन में, चाहो तो फर्स्ट में चाहो तो सेकंड में, फर्स्ट से हमने ए की वैल्यू निकाल कर रख दिया हमने, ए हमारा कितना आ गया नाइन। अब मेरे पास ए है, अब मेरे पास डी है, अब मुझसे पूछा हुआ था सम निकालो टेन टर्म का, तो नहीं निकाल देंगे क्या, बिल्कुल निकाल देंगे। S N is equal to S N का फॉर्मूला रखेंगे, एन हमें पता है, ए भी हम निकाल के लाए हैं, डी भी मैं निकाल के लाए हैं, तो हमारा जो एस एन है वो कितना आ गया जीरो।
आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, question number five. Question number five जो है find the sum of n terms of the series. ये क्वेश्चन फुली स्टैंडर्ड टाइप का है। बेसिक में आप इस टाइप के क्वेश्चन एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हो, लेकिन स्टैंडर्ड में इस टाइप के क्वेश्चन बनने की पूरी एक्सपेक्टेशन होती है, जिसमें स्टूडेंट का जो इंटेलिजेंसी लेवल चेक किया जाता है। अब इन्होंने क्या कहा, ये जो आपके पास सम निकालना है और इस, कुछ इस तरीके का आपको एपी यहाँ पर दिख रहा है, एन टर्म्स का जो है निकालना है। आंसर जो है हमारा एन की फॉर्म में ही आने वाला है क्योंकि एन में है, ठीक है ना। अब अगर मैं सम करूँ इस सब का एन टर्म्स का, तो अभी आप देखिए सब में फोर तो है ही ना, तो क्यों ना सब में से हमने फोर अलग कर लिया, four plus four plus four यहाँ पर एन टर्म के लिए। उसके बाद यहाँ से minus one n, minus two n, minus three n, minus four n, ये भी एन टर्म तक चलेगा, ठीक है। अब ये फोर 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 जितनी बार भी आएगा तो उसको सिंपली एन से मान लो चार, ये चार दस बार आता है तो चार दहम चालीस हो जाएगा, मतलब कि फोर को मल्टीप्लाई एन से करेंगे तो इसका सम तो सिंपली हम फोर को एन से करके निकाल लेंगे, ठीक है। यहाँ पर हमने क्या किया, माइनस वन अपॉन में एन कॉमन ले लिया और one plus two plus three इस तरीके से हो गया। माइनस वन अपॉन में एन कॉमन रहा और इसका जो हम अगर हम निकालते हैं कि आपका जो फर्स्ट आपका एन टर्म का, तो n n plus one upon में टू, ठीक है ना, इस तरीके से हम निकाल लेंगे। ओके, अब आगे चलते हैं। अब हमें सिर्फ और सिर्फ इसको करना है सॉल्व। तो फोर एन माइनस में यहाँ पर अगर आप हम ध्यान से देखें तो इस एन से ये एन कैंसिल हो जा रहा है, तो एन प्लस वन अपॉन में टू हो गया। सॉल्व करेंगे तो यहाँ पर जो है सेवन एन माइनस वन आ जाएगा और हमारा सम ऑफ एन टर्म यही निकल जाएगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, how many terms of an AP nine seventeen twenty five must be taken to give a sum of six thirty six. इन्होंने क्या कहा कि एपी मतलब इनमें से हम कितने टर्म्स लाएं जो कि जोड़कर सिक्स थर्टी सिक्स हो जाए, मतलब ये हमें जो है एस एन की वैल्यू दी हुई है। ए यहाँ से, डी हमें यहाँ से निकल जाएगा, हमें सिंपली फॉर्मूला पे पुट करना है, निकालना है। यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि सिलेबस में जो ना डेली लाइफ प्रैक्टिकल पे जो है आपका एस एन का फॉर्मूला नहीं आएगा, लेकिन नॉर्मल जो क्वेश्चन है एस एन पे वो आएंगे, ठीक है। इस बात को आपको ध्यान रखना है, कतई आप ये मत सोचो कि ये सिलेबस में ही नहीं है। तो ए की वैल्यू नाइन, डी की वैल्यू एट, एस एन की value thirty six thirty six. Formula put किया, इसको सॉल्व किया, ठीक है ना। सॉल्व करने के बाद जो है हमारा यहाँ पर हाँ, एक इक्वेशन बन के निकल आया, ठीक है ना, क्योंकि यहाँ पर एन एन टकराया जिसकी वजह से एक इक्वेशन निकल कर आ जाता है फोर एन स्क्वायर प्लस में five n minus six thirty six, जिसको हमने क्या किया है, ये फैक्टराइजेशन मेथड से इसको सॉल्व किया है, जिसमें से एक तो वैल्यू हमारे पास आई माइनस फिफ्टी थ्री अपॉन में फोर, एन तो कभी फैक्टर में हो नहीं सकता और माइनस में तो बिल्कुल नहीं हो सकता, इसलिए इसको करेंगे एलिमिनेट। तो एन आपका नेचुरल नंबर है, तो एन हमारा कितना हो जाएगा, ट्वेल्व हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन और बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है। एक चोर है जो यूनिफॉर्म स्पीड हंड्रेड मीटर पर मिनट से जाता है, एक मिनट के बाद पुलिसमैन जो है दौड़ना शुरू कर देता है चोर को पकड़ने के लिए, और वो किस स्पीड से जाता है, हंड्रेड हंड्रेड मीट जो है metre per minute in the first minute, और उसके बाद हर मिनट पे दस मिनट वो बढ़ाता चला जाता है। तो कितने मिनट बाद जो पुलिस है वो थीफ को पकड़ लेगा। चोर जो है एकदम यूनिफॉर्म स्पीड से चल रहा है हंड्रेड मीटर पर मिनट, लेकिन पुलिसमैन शुरू में तो हंड्रेड मीटर पर मिनट से बढ़ता है, फिर अगली बार एक सौ दस, एक सौ बीस, इस तरीके से वो चलता है। तो कितनी देर में वो पकड़ लेगा, और वो पहले ही सौ मीटर भाग चुका है, ठीक है ना। एक मिनट के बाद पुलिसमैन जो भागना शुरू करता है तो मतलब सौ मीटर तो ऑलरेडी उसने क्रॉस कर रखा है, तो उतना बेसिकली पार करने में उसको कितना टाइम लग जाएगा। हमने क्या मान लिया कि टोटल टाइम जो है पुलिस को पकड़ने में, चोर को पकड़ने में एन टाइम एन मिनट्स का लग जाएगा। टोटल डिस्टेंस उसको कितना कवर करना पड़ेगा, हंड्रेड एन, ठीक है। टोटल डिस्टेंस पुलिस वालों ने कितना जो है टोटल डिस्टेंस पुलिस वाले कैसे कवर करेंगे, हंड्रेड करेंगे, फिर वन टेन, वन ट्वेंटी, मतलब एक एपी की तरह करेंगे, ठीक है ना। और जो चोर तो है जो वो हंड्रेड की स्पीड से ही चलेगा, तो वो जितना मिनट भी चलेगा वो हंड्रेड से ही मल्टीप्लाई होगा। तो चोर का डिस्टेंस तो ये आपका हो गया, और ये हमारा कितना हो गया, ये हमारा ये हो गया, ठीक है ना। तो हम क्या करते हैं, फिर इसको हम नॉर्मली सॉल्व करेंगे, पूरी अच्छी तरीके से खोलकर आप इसको क्या करोगे, सॉल्व करोगे। सॉल्व करने के बाद आपके पास ये इक्वेशन निकलेगा, आप अपने कॉपी में सॉल्व करके ज़रूर देखें। तो आपके पास ये इक्वेशन निकल कर आएगा। इक्वेशन को सॉल्व करेंगे तो एक वैल्यू माइनस में आएगी, माइनस थ्री, एक वैल्यू आएगी प्लस में, तो माइनस को कंसिडर करेंगे नहीं, तो एन इज इक्वल टू सिक्स। तो पुलिसमैन को जो है पाँच मिनट जो है अब पुलिस चोर को पकड़ने में लग जाएगा, क्योंकि टोटल जो है आ, मतलब कि सिक्स तो आया, लेकिन वो ऑलरेडी एक मिनट का वो हो रखा है, जिस वजह से पाँच मिनट जो है लग जाएगा चोर को पकड़ने में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, find the number of natural numbers between one zero one and triple nine which are divisible by both two and five. मतलब सौ, एक सौ एक से नौ सौ निन्यानवे के बीच में उन नेचुरल नंबर को, को आपको निकालना है कि कितने नंबर्स ऐसे हैं जो कि इनके बीच में आएंगे और वो दोनों से डिविजिबल होंगे, दो से भी और पाँच से भी। अब दो और पाँच दोनों से डिविजिबल होना, इसका मतलब कि इन दोनों का एलसीएम निकालना है, मतलब वो नंबर टेन से डिविजिबल होना चाहिए। एक सौ एक के बाद पहला ऐसा कौन सा नंबर होगा जो कि दस से डिवाइड होगा, एक सौ दस, एक सौ बीस और, और नौ सौ निन्यानवे से जस्ट पहले क्या होगा, नौ सौ नब्बे। ए पी हमारी तैयार हो गई। ए पी तैयार है तो ए हमारा ये है, ए एन हमारा ये है, डी हमारा ये है, सिर्फ हमें एन निकालना है। फॉर्मूला में पुट करेंगे, हमारा आंसर जो है एटी नाइन आ जाएगा, ठीक है ना। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन, लेकिन साथ ही बहुत ही Important Question, बेसिक के साथ साथ स्टैंडर्ड दोनों ही स्टूडेंट्स के लिए ये काफ़ी Important Question है। अब आगे चलते हैं, आगे क्या चलते हैं, आपके टोटल जो है इतने ही क्वेश्चन है, क्योंकि सिलेबस में से कुछ चीज़ों को हटा दिया गया है, तो इसलिए थोड़े क्वेश्चन इसमें कम है। आप इतने क्वेश्चन को प्रिपेयर कीजिए, और वैसे भी आपका पेपर इतना लेंदी तो रहने वाला है नहीं, तो आपको जो है ये सारे क्वेश्चन सॉल्व करके देखने हैं। अपने सभी दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करना है और साथ में लाइक ज़रूर करना है, और चैनल पे नए जुड़े हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन भी क्लिक कर लेनी है ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके।